Hello friends, I am Dr. Anupam Roy. I am Associate Director, Department of Nephrology and Kidney Transplant, Venkateshwar Hospital, Dwarka. So today I am going to talk about signs and symptoms of kidney disease. Kidney disease के क्या symptoms होते हैं, क्या परेशानियां लेके पेशेंट आते हैं, उस बारे में मैं बात करना चाहूँगा। Kidney disease के पेशेंट्स पैरों में स्वेलिंग के साथ आ सकते हैं, सांस फूलने की दिक्कत के साथ आ सकते हैं। कुछ लोग ऐसे आते हैं कि सुबह चेहरे पे सूजन आती है, शाम को पैरों में सूजन आती है। कुछ लोग दूसरे यूरिनरी प्रॉब्लम्स लेकर आते हैं, जैसे कि यूरिन में जलन होना या यूरिन में झाग आना। कुछ लोग यूरिन में खून के साथ भी प्रेजेंट करते हैं। कुछ लोग आते हैं कि यूरिन कम आता है, कुछ लोग आते हैं कि रात को यूरिन ज़्यादा होता है। इस तरह के सिम्टम्स के साथ भी पेशेंट्स प्रेजेंट करते हैं। बट मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि कुछ पेशेंट्स होते हैं जो नॉन स्पेसिफिक सिम्टम्स लेकर आते हैं, जैसे कि कमज़ोरी, खून की कमी होना, भूख ना लगना, उल्टियाँ आना, नींद आने में दिक्कत होना या सांस चढ़ने की दिक्कत लेकर भी आते हैं। तो इन सब वजहों से किडनी की बीमारी का कई बार जो डायग्नोसिस होता है वो बहुत ही डिलेड होता है, क्योंकि ये नॉन स्पेसिफिक सिम्टम्स हैं। पेशेंट्स खून की कमी की वजह से कई औरों को दिखा रहे होते हैं, बट एक्चुअली में उनको किडनी की दिक्कत होती है। इसीलिए अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो आपको अपने डॉक्टर से सलाह करनी चाहिए कि कहीं ये दिक्कत किडनी की बीमारी की वजह से तो नहीं है। Thank you.